तीस वर्षीय अरविंद कुमार, वो गोलगप्पा बेचने वाला, शनिवार के दिन जिसे आतंकवादियों ने अपनी गोली का निशाना बनाया, तेरह लोगों के परिवार का एकमात्र सहारा था। अरविंद कुमार ठीक तीन महीने पहले अपने भाई का अंतिम संस्कार करके घाटी आया था। उसके पिता अपने बेटे को ये कहते थे, मैं सुनता रहता हूँ घाटी में आतंकवाद है, मैं सुनता रहता हूँ कि घाटी में हालात ठीक नहीं हैं, बेटा मत जाओ। लेकिन अरविंद को Kashmir घाटी के आम लोगों में विश्वास था, Kashmir घाटी के आम आदमी में यकीन था, उसको Kashmir घाटी के आम लोगों में विश्वास था। वो अपने पिता को कहता कि पिताजी चिंता मत करिए, वहां लोग बहुत अच्छे हैं, बड़े प्रेम से मुझे रखते हैं और मेरा काम बहुत अच्छा चलता है वहां पर, इसलिए मुझे घर के लिए कमाने के लिए जाने दीजिए। अरविंद कुमार, तीस वर्षीय अरविंद कुमार ने ठीक तीन महीना पहले अपने भाई का अंतिम संस्कार किया। उसके पिता देवेंद्र शाह ने टेलीग्राफ के साथ बातचीत की और उन्होंने उस बातचीत में कहा कि उसका बेटा, उनका बेटा Kashmir से के नाम से कभी डरता नहीं था, वो वहां के लोगों की प्रशंसा किया करता। शाह परघड़ी गांव का रहने वाला है और पिता ये कहता है कि काश हम गरीब नहीं होते, काश गुर्बत नहीं होती तो शायद मेरे बेटे को भी इतना दूर काम करने नहीं जाना पड़ता। काश गुर्बत नहीं होती तो शायद मेरा बेटा आज मेरे साथ होता। काश हम इतने गरीब नहीं होते जिस गुर्बत के कारण मेरे बच्चे को Kashmir जाकर काम करना पड़ा और आतंकवादियों की गोली का निशाना बनना पड़ा। काश हमें ये गुर्बत नहीं होती तो शायद मेरा बच्चा वहां जाता भी नहीं और आतंकियों की गोली का निशाना बनता भी नहीं। अरविंद तीन महीना पहले अपने भाई का अंतिम संस्कार करके आए थे। जब अंतिम संस्कार करके घाटी वापस आए, अरविंद ने यह सोचा नहीं था ये घाटी जो वापस आए हैं वो इसके बाद वो कभी भी अपने घर वालों के साथ बात नहीं कर पाएंगे, जुदा हो जाएंगे अपने परिवार से। और तेरह लोगों का पालन पोषण करने वाला अरविंद कुमार इस दुनिया से चला जाएगा। उनकी माताजी सुनैना देवी नाम है उनका। उनकी माताजी ने ये कहा कि मैंने अपने बेटे को हर समय कहा कि इतना दूर काम करने के लिए मत जाओ, मैं सुनती रहती हूँ लोग आतंकवादियों के बारे में बात करते हैं, मत जाओ वहां पर। लेकिन पुत्र ये कहता कि माता मुझे घाटी इसलिए काम करने के लिए जाना है ताकि मैं अपने परिवार का पालन पोषण कर सकूं। हम गरीब हैं, गुर्बत बहुत ज़्यादा है और गुर्बत की वजह से हम लोग बहुत परेशान रहते हैं और उस परेशानी से बचने के लिए और उस परेशानी से छुटकारा पाने के लिए मेरा काम करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए मुझे यहाँ से घाटी जाना बहुत ज़रूरी है। यह अरविंद अपनी माता जी को कहता और अरविंद की माता जी ने यह भी कहा कि पंद्रह साल की उम्र में अरविंद ने काम करना शुरू किया था। पहले अरविंद एक ठेला चलाता था, उसके बाद उसके पिताजी दिहाड़ी लगाते थे और छोटे मोटे गाँव के काम किया करते थे थोड़े थोड़े पैसे भी बन जाते थे और बाकी तीन भाई हैं अरविंद के, वो तीन भाई भी दिहाड़ी लगाते। लेकिन कोविड 19 ने उनसे ये काम भी छीन लिया। जब कोविड 19 ने काम छीना तो काम बचा किसके पास? काम केवल अरविंद के पास बचा। वो गोलगप्पा बेचता था। एकमात्र सहारा अपने परिवार का। और वो चौथे नंबर का बेटा था। पाँच पुत्र हैं, पाँच भाई थे, पाँच भाइयों में चौथे नंबर का था। और इसके पिता कहते हैं, देवेंद्र शाह कहते हैं कि वही घाटी से हमको पैसा भेजता था, जिससे हम, हमारा पालन पोषण होता था, जिससे हम अपना जीवन व्यतीत करते थे। आज हमारे बीच में अरविंद नहीं है। अरविंद हमसे बिछड़ गया है। अब मैं सोच रहा हूँ कि अब घर कैसे चलेगा। अब मैं सोच रहा हूँ कि मेरा परिवार कैसे चलेगा। हालाँकि सरकारों ने भी ऐलान किया है। बिहार की सरकार ने ऐलान किया है कि दो लाख रुपया इस परिवार को दिया जाएगा। भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा मेंबर और पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने कहा, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा से गुजारिश की है कि, कि अरविंद की परिवार को 11 लाख रुपया दिया जाएगा। 11 लाख दिया जाए, दो लाख दिया जाए, अरविंद अब अपने परिवार से बिछड़ चुका है। तेरह लोगों का परिवार अरविंद की कमाई के ऊपर ज़िंदा था। कोविड ने सब कुछ इस परिवार से छीन लिया था। कोविड ने इस परिवार से काम छीन लिया था। कोविड ने इस परिवार से आशाएँ, उम्मीदें सब छीन ली थी। रोजी रोटी के, के जितने भी साधन थे वो सब खत्म हो गए थे। लेकिन इस परिवार के पास उम्मीद और आशा की अगर कोई एक किरण थी, वो अरविंद था, जो घाटी में काम कर रहा था। जरा सोचिए, किस मानसिकता के लोग होंगे वो? क्या सोच होगी उन लोगों की? किस स्कूल से निकले होंगे वो? मैं उन आतंकियों की बात कर रहा हूँ, जिनका दिल इन गरीबों के ऊपर गोली चलाते वक्त नहीं पसीजता।
जिनकी मानसिकता ऐसी हो गई है कि उन्हें लगता है कि एक गरीब गोलगप्पे वाले को गोली मारने, मारकर वो भय और खौफ का माहौल पैदा कर सकते हैं। हम आज रेलवे जम्मू के रेलवे स्टेशन पर लोगों से बात कर रहे थे, जहाँ लोग ये कह रहे थे कि हम घाटी से आज घर वापस जा रहे हैं, वहाँ बड़ी तादाद उन लोगों की थी जो ये कह रहे थे, हालात ठीक होंगे फिर वापस आएँगे। यही भारतीयता है। हम घबराते नहीं, हालात से डरते नहीं। हालात बनते हैं तो जिस जगह पर ये लगता है कि यहाँ रहना खतरे से खाली नहीं, वहाँ से ज़रूर हम पलायन करते हैं, वहाँ से ज़रूर हम निकल जाते हैं। लेकिन जब हालात ठीक होते हैं, हम वापस उन जगहों पर आ जाते हैं, जिन जगहों पर हमें काम मिले, जिन जगहों पर हमारी रोजी रोटी का बंदोबस्त हो। अरविंद का परिवार आज परेशान है। अरविंद का परिवार आज दुखी है। अरविंद का परिवार Kashmir घाटी के आम नागरिक से ये सवाल पूछता है। Kashmir घाटी की सिविल सोसाइटी से ये सवाल पूछता है। हर Kashmir घाटी में बुद्धिजीवी से ये सवाल पूछता है कि आप कहाँ हैं, आपकी मोमबत्तियाँ कहाँ हैं, आप आज बाहर क्यों नहीं आते, आप क्यों नहीं आतंकवादियों के इस कृत्य को की भसना करते हैं, आप बाहर आकर ये क्यों नहीं कहते कि प्रवासी मजदूर जो देश के विभिन्न भागों से जम्मू Kashmir में केवल इसलिए आते हैं ताकि रोजी रोटी कमा सकें। हम गरीबों के ऊपर गोलियाँ चलती हैं और आप खामोश हैं। आप एक लेख भी हमारे हक में नहीं लिखते, आप नहीं बताते, अपने समाज को नहीं बताते कि कौन लोग हैं ये जिन्होंने राक्षस का रूप धारण कर लिया है और गरीबों के ऊपर ताबड़तोड़ गोलियाँ चला रहे हैं, और गोली इसलिए चला रहे हैं ताकि भय और खौफ का माहौल पैदा कर सकें। ये भय और खौफ का माहौल उन्नीस सौ पचानवे में पैदा नहीं हुआ, उससे पहले भी भय और खौफ का माहौल घाटी में नहीं बन सका। और अगर कभी घाटी में भय और खौफ का माहौल बना भी तो ज्यादा देर रहा नहीं, ज्यादा देर टिका नहीं। आज अरविंद का परिवार दुखी है, परेशान है, आहत है। अरवि-, अरविंद का परिवार इंतजार कर रहा है कि सरकार क्या करेगी। अरविंद का परिवार इंतजार कर रहा है कि जम्मू Kashmir पुलिस, आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्सेस किस तरीके से आतंकियों की इस हरकत का जवाब देंगे। होगा सब कुछ, सरकारें अपना काम करेंगी, पुलिस अपना काम करेगी, पैरामिलिट्री फोर्सेस अपना काम करेंगी, आर्मी अपना काम करेगी, लेकिन अरविंद का परिवार अरविंद को ढूंढता रहेगा। अरविंद की कहानी खत्म हो गई, लेकिन अरविंद के परिवार के तेरह लोग, और इन तेरह लोगों को अब सोचना है, विचारना है कि अब इनके घर का ख्याल कौन रखेगा, अब इनकी देखरेख कौन करेगा, अब इस घर को कौन चलाएगा। इसीलिए मैं बार-बार ये कहता हूं कि सिलेक्टिव कंडेमनेशन नहीं चलेगी। बात तब बनेगी जब समाज उठ खड़ा होगा और आतंकवाद की भसना एक जुबान में और एक जैसे शब्दों में करेगा।
Seasonal worker killings condemned across party lines. तमाम राजनीतिक दलों ने वही काम किया है जो हर बार राजनीतिक दल करते हैं। कंडेमनेशन, बात कंडेमनेशन से बनने वाली नहीं है। अरविंद के परिवार को इंसाफ चाहिए। अरविंद के परिवार को बहुत सारे जो सवाल हैं उनका जवाब चाहिए।